शेहर में पिछले कई सालों से तूटी वे खस्ता हालत सडकों को लेकर रोज सवरूप पंजाब बसरड़ा शेत्र के दुकानदारों ने एकत्रित होकर पंजाब बस्टेंट पर सडक के बीचों बीच टेंट लगाकर रोड जामकर धरना लगा दिया और सरकार वे सम्मंदित विबाग के प्रती नारेबाजी कर रोश व्यक्त किया दुकानदारों का कहना है कि तूटी वे जरजर सडक के चलते दिन भरधूल मिटी उड़ती रहती है जिसके चलते जहां उनका कार्या प्रभावित हो रहा है वहीं सडक से निकले पत्रों के जम कर भड़ास निकाली करीब अड़ाई गंटे चले इस धरने को स्डेम बिजेंदर सिंग द्वारा आश्वाशन देने के बाद समाप्त किया गया दरने बे बैठे लोगों ने प्रशाशनी का दिकारियों को जेतावनी देते हुए कहा कि यदि प्रशाशन की और से आप यह देख रहे हैं कि यह जो में रोड है जाहां से रेंवी रोड है जो किस मुख्या रोड है लावाली की और यहीं से पूरा लावाली का जो चाहे स्कूल के बच्चे हो या में जो हमारे सीनियर लोग है यही एक रोड है जिससे हम आके पिछे जा सकते हैं और इस तो जो समझोता पहले होगा था हम यहीं चाहते हैं कि ट्रकों की आवदावी भी सिस्टम बने यहां से निकले तो दूसरी साइड से निकले और दूसरा यह रोड इतनी अच्छी सिंटेड बनाई जाए इस परकार की बनाई जाए कि ओवर लोड़ेड ट्रकों को भी बहन कर सक तो यह तमाम मुद्धों को लेकर आज कालावाली के सभी जो लागरिक हैं हम दढ़ने पे बैठे हैं हम सरकार से मांग करते हैं कि रोड को जल्द से जल्द बनाई जाए और ट्रेफिक निती को सुधारा जाए पड़ी है इसने कुछ भी निकिता लोका दे बहुत माड़ी हलात रहें विट्टी तो उरूड रही है चटका देविच गुटी-गुटी खटेन है जे तो थाड़ा रोड लेलो अजर लेलो मंडी देविच सारे बुरी हलात रहें इस करके लोका दी मंगनू सरकार पूरी क लोका देविचला में रोड़ा ना पड़ी इसका बहुत खास्ता हाल था कई वर हमने पहले भी दर्ना दिया लेकिन सरकार के जूटे शवाशन में हम कई वर उड़ा दर्ना समाब्स करती है लेकिन आए लोड़ानी लोड़ानी तारना हम को आज फिर मजबूर निदकानदा का मामला है जिस बर्शाचन नहीं सही करता हो ते रोड़ से नहीं मनाता है इसका हमारा दर्ना जारी